अवायद रूप से कट्टा लेकर घूंते हुए दो शातिर बदमाशों को किया गिरफतार बदमाशों के पास से दो कट्टा एवं एक कार्थूस जब्त जबलपुर में अवायद हत्यारों की खरीद फरोग्त तेजी से चल रही है जहां शातिर बदमाश त्वारा आएदिन अवायद हत्यार करीदे बेचे जा रही हैं और जहां आमतोर पर देखा जा सकता है कि बदमाशों के होसले कितने बुलंद हैं अनुमान तालधाना प्रभारी उमेश गुलानी से मिरी जानकारी के अनुसार विश्वसनीय मुख्मिर से सूशना प्राफ्त हुई थी कि टेणी नीम बाबा टोला में एक व्यक्ती अपने पास हाथ में देशी कट्टा लेकर खड़ा दिखा इसी तरह से एक व्यक्ती मक्कानगर पहाली के पास एक देशी कट्टा रखे हुए बेचने की फिराक में खड़ा था जो पुलिस को देखकर भागने लगा जिसे घेरा बंदी कर पकड़ा गया नाम पता पुछने पर अपना नाम नद्दू, उर्फ नदीम खान, मोती नाला, नया पुल बताया वहीं पुलिस ने बता कि जब आरोपियों को पुलिस पकड़ने गई तो आरोपी पुलिस को देखकर आरोपी भागने लगे जहां पुलिस ने दोनों आरोपियों की घेरा बंदी कर गिरफतार किया है वहीं आरोपियों के पास से अलग-अलग देशी एक एक कट्टा वा एक कार्तूस रखे मिरे जिसे जब्त करते हुए आरोपी के विरुद आमस एक्ट के तहक कारवाही की गई दोनों आरोपी अपराधी प्रवत्तिके हैं दोनों आरुपियों से देशी कट्टा एवं कार्तूस कहां से एवं किस्से प्राप्त किये हैं इसके संबंद में पूस्ताच की जा रही है। नदम नदम के बहुत सारे पुराने मामले भी हैं और जब इसको पकड़ा तो इसके पास से एक देशी कट्टा वरामत हुआ है। अलग-अलग छेत्र में बहुत सारे इनके स्थाई वारंड़ी भी थें। लाडगंज में दो और गुहलपुर में एक इस तरीके से और भी हम पता लगा रहे हैं। उनका स्थाई वारंड़ी तामीर किया जा रहा है। इसी कारवाई में अपराजियों की धर पकड़ में एक चाकुवाज को भी हमने पकड़ा है। अपने आसपास की हर छोटी बड़ी खबर तेखने के लिए हमारे चैनल पुलिस बीरोक्रेट्स न्यूज को बेल आइकान दबा कर सब्सक्राइब करें। आपको हर खबर समय से मिलती रहे। अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर्क करें। हमारे कांटेक्ट नंबर है 9039011886 एवं 9770229999